तो गाइस कैसे हैं आप सब लोग। सो गाइस इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्लोज रेंज फाइट के बारे में कि हम लोग क्लोज रेंज फाइट को जल्दी से जल्दी कैसे विन कर सकते हैं और अपने एनिमी को किल कर सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो का एक फर्स्ट पार्ट भी मैंने बनाया है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसे आप चेकआउट कर लीजिए, क्योंकि ये दोनों वीडियोस के जो टिप्स एंड ट्रिक्स हैं वो एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, इसलिए आप उसको भी देख लीजिए गाइस। अगला अपना पॉइंट आता है कि हमेशा लेवल 2 की वेस्ट हो, जब आपके पास लेवल 2 के गियर हो गाइस तभी आप रश करो। लेवल 1 का कभी भी रश मत करो गाइस, क्योंकि लेवल 1 का तो इतना डैमेज रोकता नहीं। अगर सामने वाले पे पास लेवल 2 का हुआ गाइस तो आपको दिक्कत हो सकती है। आपको गाइस लेवल 2 का ही चाहिए आर्मर और हेलमेट, तभी आप रश करो, लेवल 1 में नहीं रश करो। तो गाइस अपना नेक्स्ट टिप आती है क्लोज कॉम्बैट में कि अगर जैसे गाइस हम कई बारी एनिमी भी हमको गोली मार रहा है, हम वो भी मूव एंड फायर कर रहा है और हम भी मूव एंड फायर कर रहे हैं, तो गाइस कई बार क्या होता है कि हमारी गन रीलोड होने लग जाती है। तो गाइस उसी टाइम रीलोड मत करो गन को, उसी टाइम गन स्विच करो और दूसरी गन से उसे किल करो, क्योंकि गाइस गन रीलोड करने को 3 सेकंड लगते हैं गाइस, 2 या 3 सेकंड लगते हैं, और गन स्विच करने में 1 सेकंड भी नहीं लगता। तो गाइस आपको जल्दी से जल्दी गन स्विच करके आपको फिर एनिमी को किल कर दो। ये गाइस आपको क्विकनेस होनी चाहिए आपके हर एक एक्शन में। तो गाइस उससे नेक्स्ट टिप आती है कि कवर में रहो, कवर मत छोड़ो, क्योंकि गाइस अगर आप कवर छोड़ के ओपन में चले जाओगे तो गाइस आपको 80% चांसेस एनिमी के हैं आपको किल करने में। अगर आपको कवर में रह के ही गाइस आपको हमेशा रश करना है, जैसे आप कहीं पर रश कर रहे हो गाइस तो आप ओपन में मत भागो, या तो स्मोक करके भागो, घर में रश करो, या कवर में जाके भागो गाइस। कवर में राइट से रोटेट मारो, लेफ्ट से, सामने से मत जाओ गाइस, डायरेक्ट मत घुसो घर में। तो गाइस उससे अगली आती है guys device and internet. Guys अगर आपके पास डिवाइस या इंटरनेट अच्छा नहीं है तो आप क्लोज कॉम्बैट फाइट में जीत ही नहीं सकते गाइस, क्योंकि गाइस अगर सामने वाले का पिंग अच्छा आ रहा है और आपका गाइस पिंग 300 या 350 आ रहा है गाइस, मैं कह रहा हूँ अगर आपका पिंग 250 भी आ रहा है गाइस, अगर उसका 60 पिंग आ रहा है, 40 आ रहा है, अगर आपका 250 आ रहा है तो भी वो आपको आराम से किल कर देगा। क्योंकि गाइस 250-300 पिंग पे अगर हम एनिमी को 10 गोलियां मारते हैं ना गाइस, तो उसके सिर्फ 2 या 3 ही गोली लगती है। अगर गाइस मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि अगर आपका डिवाइस या इंटरनेट अच्छा नहीं है गाइस तो आप कुछ भी कर लो गाइस, आप क्लोज कॉम्बैट फाइट को इम्प्रूव कर ही नहीं सकते। और गाइस कई मेरे भाई कहते हैं ये टूल डाल लो डिवाइस में, वो टूल डाल लो, आप गाइस कुछ भी डाल लो, लो डिवाइस चल ही नहीं सकती, उसका कोई इलाज ही नहीं है। तो गाइस उसके अगला पॉइंट आता है कि अपने आपको बढ़िया क्वालिटी के हेडफोन यूज़ करने चाहिए। जितनी आप बढ़िया क्वालिटी की यूज़ करोगे उतना ही गाइस आपको एडवांटेज होगी एनिमी को किल करने की, क्योंकि गाइस जो PUBG game है ये बिल्कुल साउंड पे 80% ये साउंड पे निर्भर करती है गेम। एनिमी की लोकेशन गाइस अगर आपके हेडफोन अच्छी हैं, आपको एनिमी की लोकेशन आ रही है, तो गाइस आपको 100% गाइज आपको ऐसे लगेगा कि आपको एनिमी की लोकेशन आसानी से पता चल जाएगी कि अगर आपके हेडफोन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। तो गाइज नेक्स्ट पॉइंट है कि हमें हमेशा रश करते हुए AKM या M762 का यूज़ करना है। मैं आपको रेकमेंड करूँगा गाइज कि जब भी आप घर में अगर आप रश खेलते हो गाइज, अगर आप असॉल्टर हो अपनी टीम के, तो आपको एक M416 रखनी चाहिए और एक गाइज आपको AKM या M762 रखनी चाहिए। विदाउट ड्रॉप गन की बात कर रहा हूँ मैं, ड्रॉप गन की नहीं, विदाउट ड्रॉप की। आपको M762 या AKM में से कोई एक गन रखनी चाहिए और दो अपनी जो सेकेंडरी गन है गाइज उसको आपको M416 रखनी चाहिए लॉन्ग रेंज के लिए, जैसे मिड रेंज के लिए। आपको इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें गाइज। तो गाइज मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा कि आपको कभी भी गाइज, जैसे मैंने पीछे बोला कि क्राउच एंड शूट करना चाहिए या प्रोन एंड शूट करना चाहिए, तो गाइज आपको कभी भी ओपन में क्राउच नहीं करना। अगर आप ओपन में गाइज क्राउच करके शूट करेंगे तो गाइज एनिमी आपको आसानी से किल कर देगा, उसके 70% चांसेस हैं आपको किल करने की। क्योंकि गाइस जब हम क्राउच हो जाते हैं या प्रोन हो जाते हैं गाइस, तो वो अगर हम प्रोन हो गए तो वो जंप करके हमें आसानी से मार सकता है। और क्योंकि हमारी मूवमेंट बहुत स्लो हो जाती है गाइस, हमारी गन ज़्यादा ऊपर भी नहीं जाएगी जब वो जंप करेगा। तो अगर हम क्राउच होके शूट करेंगे गाइस तो हमारा बंदा, आपने ध्यान दिया होगा कि अगर हम बैठ के मूव करते हैं तो हमारे बंदे की स्पीड 50 से 60% कम हो जाती है गाइस मूव करने की, तो उससे वो आपको आसानी से किल कर सकता है गाइस। आपको क्राउच एंड शूट अंदर करना है, रूम में करना है। जैसे आप घर में रश कर रहे हो तभी लेट के तभी जंप करके शूट करो, नहीं तो आप मूव एंड फायर he use करो हमेशा ओपन में। तो गाइज अपनी next tip solo versus squad में, गाइज मेरा कोई भी भाई सोलो वर्सेस स्क्वाड खेल रहा है तो गाइज आपको हमेशा एक जगह पर नहीं टिक के रहना, क्योंकि अगर आप पे चार बंदों ने इकट्ठे रश कर दिया गाइज तो दुनिया का भाई कोई भी बड़ा प्लेयर है, कोई भी महान प्लेयर है, वो नहीं गाइस एक गोली में एक बंदा चार बंदों को नहीं मार सकता गाइस। तो आपको गाइस क्या करना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा एंगल स्विच करने हैं गाइस। जैसे आप नोवो में उतरे और आप पूरी स्क्वाड ने रश कर दिया, तो गाइस आपको पूरा एंगल स्विच करके खेलना है गाइस। जब गाइस आप सामने वाली स्क्वाड को अपने पीछे भगाओगे ना गाइस, तो कोई भी बंदा लाइन में नहीं आएगा। सभी को ऐसे होता है कि किल मैं ले लूँ इसका, तो गाइस सभी बंदे, कोई लेफ्ट से आता है कोई राइट से आता है, तभी आपको जो भी बंदा अकेला हो सबसे पहले उसको नॉक करो। और गाइस ऐसे ही करके जो जब बंदे स्प्लिट हो जाते हैं तो उनको नॉक करना बहुत ईजी हो जाता है। अगर गाइस चारों बंदों ने आपको इकट्ठा, आप चारों बंदों के सामने आ गए गाइस, तो गाइस कोई भी बढ़िया प्लेयर हो गाइस दुनिया का, आप जितना भी बढ़िया खेलते हो आप उसे नहीं मार सकते। आप चार बंदों के साथ नहीं लड़ सकते गाइस डायरेक्ट फाइट में, आपको इनडायरेक्ट फाइट लेनी है, उसमें कवर में रह के ही उन्हें किल करना है। क्योंकि गाइस जब वो स्प्लिट होंगे वो आगे पीछे हो जाएंगे बंदे, तो उसको बाद आप उसे किल करो। तो गाइस उसके बाद अपनी इंपॉर्टेंट आती है गाइस स्पीड एंड माइंडसेट। देखिए गाइस जितने भी मैंने आपको पॉइंट बताए हैं, अगर आप में स्पीड या माइंडसेट नहीं है तो गाइस ये सारे के सारे बेकार हैं। क्योंकि गाइस इंपॉर्टेंट है गाइस स्पीड। गाइस स्पीड बहुत ही ज़्यादा काम कर दिया। जैसे आपने पीक की गाइस मारने के लिए नहीं, तो गाइस अगर आपने पीक की तो गोली मारनी ही चाहिए।
ऐसे नहीं कि पीक कर ली भाई, पीक करके फिर वो गोली नहीं बजी और आप तुम लोग नॉक हो गए, तो गाइस ऐसे नहीं। अगर आपने एनिमी को रश कर दिया तो गाइस रश करके आपको उसे मारना ही है, इतनी आपको स्पीड क्विकनेस चाहिए गाइस आपके एक्शन में। क्योंकि गाइस अगर आपने 0.1 सेकंड भी गाइस आप लेट हो गए तो आपकी जान जा सकती है। अब गाइस हर कोई प्लेयर कभी भी अपने एनिमी को कमज़ोर मत समझो गाइस, हर कोई प्लेयर बहुत ही ज़्यादा प्रो हो गया गाइस। ऐसे आप अंधाधुंध रश भी नहीं कर सकते गाइस, क्योंकि तब भी मर सकते हो। कभी भी रश करो, एक आध बंदे को नॉक करके फिर रश करो। अगर सामने वाली पूरी स्क्वाड जिंदा है गाइस तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप कम से कम 2 एनिमी नॉक करो फिर आप रश करो। क्योंकि गाइस अगर आप 4 बंदे हो और वो 2 हैं तो गाइस आपको 90% चांसेस है गाइस कि आप मार सकते हो एनिमी को। तो गाइस बस आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा, अगर आपको वीडियो नहीं अच्छा लगा तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। और गाइस सब्सक्राइब कर लीजिए अगली वीडियो के लिए, क्योंकि मैं रोज़ाना ऐसी वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। Thank you guys, मिलते हैं अगली वीडियो में।